डीजे सर कोचिंग क्लासेस पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम बायो के बारे में देखते हैं और बायो की आज हमारी फर्स्ट क्लास होगी और फर्स्ट क्लास में आज हमारा जो टॉपिक है वो है कोशिका। कोशिका कोशिका। आज हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वह है कोशिका। कोशिका को सेल भी कहते हैं। पहला हमारा जो पॉइंट है वो है कि कोशिका के अध्ययन को के अध्ययन को क्या कहा जाता है, कहा जाता है, कहा जाता है। तो इसको साइटोलॉजी, साइटोलॉजी कहते हैं। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। कोशिका का अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं, अगला पॉइंट लिखते हैं अपन, कोशिका, कोशिका के खोजकर्ता कौन? कोशिका के खोजकर्ता, कि कोशिका की खोज किसने की है? तो कोशिका के जो खोज करते थे वो थे हमारे रॉबर्ट हुक। कौन थे? रॉबर्ट हुक थे। वो जो सन है वो सोलह सौ चौंसठ से सोलह सौ पैंसठ का टाइम था। तो कोशिका के जो खोज करता थे वो हमारे रॉबर्ट हुक थे और जो टाइम था वो सोलह सौ चौंसठ से सोलह सौ पैंसठ था। अगला हम देखते हैं, अगला पॉइंट लेते हैं हम, कोशिका, कोशिका, कोशिका शब्द किसने दिया? मतलब जो कोशिका जो शब्द दिया है वो किसने दिया है? तो कोशिका का जो शब्द दिया है वो भी हमारे रॉबर्ट हुक ने दिया है। किसने दिया है दोस्तों? रॉबर्ट हुक ने दिया है। तो ये तीन पॉइंट लिखे हमने। हम कोशिका को विस्तार से वो आराम से और एक एक चीज को हम पढ़ेंगे। हम इस तरह से पढ़ेंगे कि एग्जाम में अगर कोई भी एमसीक्यू अगर कोशिका से आता है तो आपका बाहर ना जाए, सौ परसेंट गारंटी से। ठीक है, अगले लेते हैं और अपन आगे चलते हैं। ठीक है, हम देखते हैं अगला पॉइंट है मृत कोशिका, मृत कोशिका के खोजकर्ता, तो ये भी हमारे दोस्तों क्या है, ये भी हमारे क्या है, ये भी हमारे रॉबर्ट हुक है। ये भी हमारे कौन थे? तो ये भी हमारे रॉबर्ट हुक थे। कौन थे? रॉबर्ट हुक थे। फिर बात आती है कि फिर जीवित कोशिका की खोज किसने की? तो बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे साथियों, जीवित कोशिका, जीवित कोशिका के खोज करता, जीवित कोशिका के खोज करता। तो जीवित कोशिका के जो खोज करते हैं वो हमारे थे Leeuwenhoek, Leeuwen, Leeuwenhoek. आपको ये दोनों बात, बातें अच्छी तरह से याद होना चाहिए। मृत कोशिका के खोजकर्ता कौन थे और जीवित कोशिका के खोजकर्ता कौन थे, तो मैंने आपको दोनों ही क्लियर कर दी। आगे देखते हैं ये छोटे-छोटे क्यों है, ये बेसिक है, हम धीरे-धीरे कोशिका को कवर करते जा रहे हैं। अगला है कोशिका क्या होती है, तो किसी भी सजीव, किसी भी सजीव की सबसे छोटी क्या है, इकाई है। ये अंग नहीं है, ये क्या है, किसी भी जो सजीव होता है, जो मूवमेंट करता है, गति करता है, उसकी जो सबसे छोटी जो इकाई होती है वो क्या है, वो cell है। वो क्या है, वो cell है। तो हम यहाँ पर देखते हैं सजीव, सजीव की मूल इकाई, सजीव की जो मूल इकाई है, सजीव की मूल इकाई, सजीव की जो मूल इकाई है दोस्तों वो क्या है, वो है आपकी कोशिका। क्या है, कोशिका। किसी भी सजीव जो मूवमेंट करता है उसकी जो सबसे छोटी जो इकाई होती है वो क्या है, वो है कोशिका। जैसे कि हम एक ले लेते हैं, जैसे कि हम कोई मकान बनाते हैं, मकान में सबसे पहले क्या है, ईंट लेते हैं। ईंट से क्या बनाता, ईंट से क्या बनती है, तो दोस्तों दीवार बनती है। दीवारों से क्या बनते हैं, कमरा, और कमरे से क्या बनते हैं, तो वो बनता है मकान। क्या बनता है, मकान। ईंट, ईंटों से दीवार बनाई जाती है, दीवार से कमरे बनाए जाते हैं, और कमरों से क्या खड़ा होता है, मकान। ऐसे ही, ऐसे ही किसी जीव, ऐसे ही किसी भी जो जीव होता है तो पहले क्या है, पहला कोशिका, और कोशिका से क्या बनते हैं, तो कोशिका से बनते ऊतक, ऊतक से क्या बनते हैं, ऊतक से बनते हैं अंग, और अंग से क्या बनते हैं, तो अंग से बनता है अंग तंत्र, अंग तंत्र, और अंग तंत्र से क्या बनता है? तो बॉडी का निर्माण। तो ये क्या है? ये एक यूनिट है, मतलब ये क्या है? ये एक इकाई है। ये क्या है? ये एक इकाई है, ये अंग नहीं है। तो यहाँ से सजीव की जो मूल इकाई होती है वो कोशिका है, तो हमने यहाँ पर देखा। आगे चलते हैं, बहुत ही आराम और बहुत ही तरीके से, बिंदास तरीके से आपको एक एक चीज समझ में आएगी। आगे देखते हैं, यहाँ पर कोशिका के बारे में और अपन देख लेते हैं। किसी सजीव के आधार की इकाई, किसी सजीव के आधार की क्या है? इकाई, तो वो भी क्या होती है? वो भी कोशिका। वो भी क्या है दोस्तों? तो वो भी कोशिका। आगे देखते हैं, किसी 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 सजीव के क्रियात्मक क्रियात्मक व संरचनात्मक जो इकाई है साथियों, तो वो भी क्या है? वो भी कोशिका। किसी जीव के जो आधार होता है उसकी इकाई भी क्या है? कोशिका है। और किसी भी जीव के कार्य की और संरचना की जो इकाई है वो भी कोशिका है, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर जो भी वर्क हो रहा है, जो भी काम हो रहा है, वो कौन कर रही है? तो वो हमारी सेल करती है। कौन करती है? वो सेल करती है। किसी भी सजीव की जो मूलभूत जो इकाई होती है वो भी कोशिका होती है। आगे देखते हैं हम एक एक बात को हम अच्छी तरह से समझेंगे। आगे देखते हैं, जो कोशिका होती है दोस्तों वो दो प्रकार की होती है। जो कोशिका होती है वो दो प्रकार की होती है। कोशिका होती है वो दोस्तों दो प्रकार की होती है। जो कोशिका होती है वो दो प्रकार की होती है। पहली होती है जंतु कोशिका, जंतु कोशिका। दूसरी होती है पादप कोशिका। कौन सी होती है? पादप कोशिका। कौन सी होती है? पादप कोशिका। जंतु कोशिका मतलब ऐसी कोशिका जिनसे जीव जंतुओं का, जीव जंतुओं का, जीव जंतुओं का निर्माण होता है, मतलब जिससे जीव जंतु बनते हैं उनको जंतु कोशिका कहा जाता है। और जिनसे पेड़ पौधों का, जिनसे पेड़ पौधों का, पेड़ पौधों का निर्माण होता है साथियों, उनको बोला जाता है पादप कोशिका। क्या बोला जाता है? उनको बोला जाता है पादप कोशिका। आगे देखते हैं हम, आगे चलते हैं, आपको एक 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 कंसेप्ट अच्छी तरह से आपको सम, समझाऊंगा और बताऊंगा। हम थोड़े से पॉइंट ले लेते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम के लिए क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं, छोटे छोटे हैं। तो हम बात करते हैं एक मानव, मानव में सबसे छोटी कोशिका और मानव में सबसे बड़ी कोशिका। एक क्या है, एक संसार, संसार में सबसे बड़ी कोशिका और संसार में सबसे छोटी कोशिका। तो हम संसार को ले लेते हैं। संसार में सबसे छोटी कोशिका, संसार में सबसे छोटी कोशिका किसकी होती है? तो संसार में दोस्तों जो सबसे छोटी कोशिका होती है वो माइक्रो, माइक्रो प्लाज्मा जीवाणु की होती है। किसकी होती है? माइक्रोप्लाज्मा जीवाणु की होती है। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है संसार में, संसार में सबसे, सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी क्या है कोशिका, ये होती है शतुरमुर्गे के अंडे की, शतुर मुर्गे के अंडे की होती है दोस्तों। तो ये हमने संसार के बारे में बात की। संसार में सबसे छोटी सेल कौन सी है और संसार में सबसे बड़ी सेल कौन सी है। आगे देखते हैं, अगला है, अब मानव की बात कर लेते हैं। तो मानव में सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, तो मानव में सबसे छोटी जो कोशिका है, जो सेल है, वो होती है शुक्राणु की। क्या होती है दोस्तों? वो होती है शुक्राणु की। अगला देखते हैं हम, मानव में, मानव में सबसे, मानव में सबसे बड़ी कोशिका, बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका, तो वो होती है तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका तंत्र की। और वो कौन सी है? तो वो है न्यूरॉन। वो कौन सी है? वो है। अगला पॉइंट देखते हैं हम, मानव में, मानव में, मानव में कोशिका मानव में सबसे सबसे लंबी कोशिका, सबसे लंबी क्या है दोस्तों? कोशिका। तो मानव में जो सबसे लंबी जो कोशिका होती है वो होती है अंडाणु की। किसकी होती है दोस्तों? तो वो होती है अंडाणु की। वो किसकी होती है? वो होती है अंडाणु की। अगले हम पॉइंट की बात करते हैं तो मानव में कोशिका कोशिका विभाजन नहीं होता, विभाजन नहीं होता। मतलब मानव में कहां पर कोशिका का विभाजन नहीं होता है? तो मानव के मस्तिष्क में। तो मानव का जो मस्तिष्क होता है दोस्त साथियों, उसमें क्या है? उसमें कोशिकाओं का विभाजन नहीं होता है। यहां पर मान लो हमारे शरीर में कहीं भी चोट लग जाती है, उसको रिकवर करने की जो जिम्मेदारी होती है दोस्तों वो होती है कोशिका की। लेकिन हम देखते हैं कि हमारे अगर सिर में चोट लग जाती है तो वो रिकवर नहीं, इसलिए हम क्या करते हैं, इसलिए हम सिर में हेलमेट लगाते हैं जब हम बाइक को चलाते हैं। इसी कारण से, क्या है कारण से। अगला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, मानव में, मानव में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा कोशिका, कोशिका का विभाजन। आ जाती है साथियों कि मानव शरीर में सबसे ज्यादा कोशिका का विभाजन कहाँ होता है? सबसे ज्यादा कोशिका का विभाजन कहाँ होता है? तो ये होता है आपके यकृत में। कहाँ पर होता है? तो ये होता है आपके यकृत, मतलब आपके लीवर में। कहाँ पर होता है? ये होता है आपके लीवर में। तो ये बहुत ही क्या थे, इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो हमारे एसएससी जीडी है, दिल्ली पुलिस है, पुलिस है, स्टेट लेवल की जितनी वैकेंसी आती है उनमें ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम देख लेते हैं, हम सबसे पहले जंतु कोशिका की बात करते हैं। हम सबसे पहले जंतु कोशिका की बात करते हैं, की बात करते हैं। सबसे पहले हम जंतु कोशिका की बात करते हैं। जंतु कोशिका हमने देखा है कोशिका दो प्रकार की होती है, जंतु सेल और पादप। देखते हैं तो इससे क्या है, जीव जंतुओं का निर्माण होता है, जीव जंतुओं का निर्माण होता है दोस्तों। एनिमल जो सेल होती है इससे जीव जंतुओं का निर्माण, ठीक है। तो हम, हम एक जीवित जंतु कोशिका की संरचना के बारे में अध्ययन करेंगे। हम क्या करेंगे, आज हम जीवित जंतु कोशिका कोशिका की संरचना के बारे में देखेंगे, के बारे में हम देखेंगे, के बारे में हम देखेंगे दोस्तों। आपको वीडियो पूरा देखना है, अच्छे से देखना है, ठीक है। आपका एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। इसमें पूरा ही कोशिका कंप्लीट, आपको एक एक बात आराम से और बहुत ही लाजवाब। तो हम देख लेते हैं, इसके बारे में हमने बात की। इसका सबसे पहले हम क्या देखते हैं, डायग्राम देखते हैं कि कोशिका कैसी दिखाई देती है। तो डायग्राम में क्या होता है तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले तो कोशिका की एक सबसे बाहरी परत होती है ऐसी। कोशिका क्या होती है, कोशिका की एक सबसे बाहरी परत होती है। और इस बाहरी परत का जो नाम है दोस्तों, इस बाहरी परत का जो नाम है दोस्तों, उसे बोला जाता है, उसे बोला जाता है कोशिका झिल्ली। उसे क्या बोला जाता है तो दोस्तों ये है तुम्हारी कोशिका, कोशिका झिल्ली। क्या है दोस्तों, ये है तुम्हारी कोशिका झिल्ली। कोशिका की सबसे जो भारी परत होती है उसे कोशिका की झिल्ली कहा जाता है। ये कोशिका झिल्ली ही कोशिका के आकार को निर्धारित करती है। जो पदार्थ होते हैं वो कौन से पदार्थ को अंदर भेजना है और कौन से पदार्थ को बाहर करना है, इसका निर्धारण भी कोशिका झिल्ली ही करती है। इस, इसके बाद इसके अंदर, इसके अंदर एक तरल पदार्थ रहता है। इसके अंदर दोस्तों एक तरल पदार्थ भरा रहता है। इसके अंदर एक तरल पदार्थ भरा रहता है दोस्तों। इस तरल पदार्थ को हम कोशिका द्रव्य कहते हैं। जो तरल पदार्थ होता है, इस तरल पदार्थ को हम कोशिका, कोशिका द्रव्य कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य कहते हैं। कोशिका के अंदर एक तरल पदार्थ भरा रहता है, उसे हम कोशिका का द्रव्य कहते हैं। इसके बाद, इसके बाद दोस्तों कोशिका के यहां पर ये कोशिका का केंद्रक है। ये कोशिका का क्या है, इसे हम केंद्रक कहते हैं। ये कोशिका का क्या है साथियों, ये कोशिका का केंद्रक है। ये कोशिका का क्या है, केंद्रक है। इस केंद्रक के अंदर एक संरचना और रहती है दोस्तों, तो यहाँ पर एक संरचना और आपको दिखाई देगी और इसको बोलेंगे हम केंद्रिका। इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम केंद्रिका। इस केंद्रक के अंदर भी एक तरल पदार्थ होता है। इस केंद्रक के अंदर भी एक तरल पदार्थ होता है और इस तरल पदार्थ को, इस तरल पदार्थ को, इस केंद्रक के अंदर भी एक तरल पदार्थ होता है और इस तरल पदार्थ को केंद्रक द्रव कहते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं? केंद्रक द्रव कहते हैं। तो हमने देखा कोशिका की सबसे बाहरी जो परत होती है उसे हम कोशिका झिल्ली कहा जाता है। कोशिका के अंदर एक तरल पदार्थ होता है उसे कोशिका द्रव कहते हैं। ठीक है, कोशिका के मध्य बिंदु जो होता है उसे केंद्रक कहा जाता है। केंद्रक के अंदर ही केंद्रिका पाई जाती है। केंद्रक के अंदर जो तरल पदार्थ होता है उसे हम केंद्रक द्रव कहते हैं। आगे हम देखते हैं तो साथियों, इसी कोशी, इसी केंद्रक द्रव के अंदर कोशिका के अंग पाए जाते हैं। जैसे हमारे पास जो अंग है होते हैं ऐसे ही कोशिका के पास भी अपने अंग होते हैं जिनके द्वारा कोशिका अपना काम करती है। तो हम उन अंगों की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऐसा डायग्राम बनाया है जो आपके समझ में आए। मैं रियल का जो डायग्राम होता है वो भी आपको बता दूं। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर जो संरचना रहती है दोस्तों, इसे बोला जाता है माइक्रोकोंडिया। माइक्रोकोंडिया, माइक्रोकोंडिया। इसके बाद यहाँ पर जो अंग पाया जाता है दोस्तों उसे बोला जाता है लाइसोसोम। इसे क्या बोला जाता है? इसे बोला जाता है दोस्तों लाइसोसोम। इसके बाद यहां पर एक अंग और पाया जाता है, इसे बोला जाता है दोस्तों सेंट्रोसोम। क्या बोला जाएगा? इसे बोला जाएगा सेंट्रोसोम। क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे सेंट्रोसोम। यहाँ पर एक अंग और पाया जाता है और इसे बोलेंगे दोस्तों गोल्जी काया। क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे हम गोल्जी काया। क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे हम गोल्जी काया। इसे बोलेंगे हम गोल्जी काया। इसके बाद यहाँ पर एक अंग और पाया जाता है और इसको बोलते हैं अंतः प्रद्रव्य जालिका। क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे अंतः प्रद्रव्य जालिका कहा जाता है। और इसी अंतः प्रद्रव्य जालिका पर ही, इसी अंतः प्रद्रव्य जालिका पर ही क्या होता है दोस्तों? तो यहाँ पर ही क्या रहता है? तो यहाँ पर ही दोस्तों राइबोसोम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? तो यहाँ पर ही दोस्तों राइबोसोम पाया जाता है। इसी जालिका पर राइबोसोम पाया जाता है। और यहाँ पर एक संरचना और रहती है दोस्तों, इसको बोला जाता है रसधानी।
क्या बोला जाता है? इसे बोला जाता है दोस्तों रसधानी। तो एक जो एक कंप्लीट पूर्ण विकसित जो कोशिका होती है उसमें ये पूरे अंग पाए जाते हैं। इसे एक पूर्ण कंप्लीट कोशिका अपन, ये एक कोशिका की संरचना है और इसमें कोशिका के पूरे ही अंग आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसको मैंने कलर से आपको बताया है कौन सा अंग कहाँ कहाँ पर पाया जाता है। तो सबसे पहले जो कोशिका की जो सबसे बाहरी जो परत होती है उसे कोशिका झिल्ली कहा जाता है। कोशिका के अंदर एक तरल पदार्थ भरा रहता है और उसी तरल पदार्थ को कोशिका का द्रव कहते हैं। इसके बाद कोशिका के अंदर एक संरचना और रहती मध्य भाग में, उसे केंद्रक कहते हैं। केंद्रक के अंदर एक तरल पदार्थ भरा होता है उसे केंद्रक द्रव कहते हैं। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर और ये तरल पदार्थ के अंदर ही और अंग रहते हैं। जैसा पहला मैंने लिखा यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया है, दूसरा लाइसोसोम है, तीसरा सेंट्रोसोम है, और अगला गोल्जी काया है, अगला रसधानी है, अगला अंतःप्रद्रव्य जालिका है, अगला राइबोसोम है। तो हम कोशिका के अंदर इन अंगों को एक एक कर कर पढ़ते हैं, इनके ऊपर क्वेश्चन एग्जाम वाला पूछता। ये बहुत ही क्या है इंपॉर्टेंट। आप जितनी भी हम जितनी भी बायो बायो पढ़ेंगे उसमें ये कोशिका शब्द आपको मिलता रहेगा, ये जानकारी आपको मिलती रहेगी, इसलिए इनको हम एक एक करके पढ़, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखना, तो हम सबसे पहले जो कोशिका का जो फर्स्ट अंग है उसकी बात हम करते हैं। तो पहला जो है वो है कोशिका झिल्ली। पहला जो है वो है दोस्तों कोशिका झिल्ली। वो कौन सा है? तो वो है कोशिका झिल्ली। पहला जो अंग है वो है हमारा कोशिका झिल्ली। वो कौन सा है? तो वो है हमारा कोशिका, क्या है ये हमारा कोशिका झिल्ली। सबसे पहले इसके उपनाम की हम बात कर लेते हैं, इसे किस उपनामों से जाना जाता है, इसे किस उपनामों से जाना जाता है। इसका जो पहला नाम है वो है मेम्ब्रेन। इसको मेम्ब्रेन झिल्ली भी कहते हैं, इसको मेम्ब्रेन झिल्ली भी कहते हैं। पहला पॉइंट हो गया। दूसरा हम देख लेते हैं, दूसरा जो पॉइंट है इसे हम वर्णात्मक, इसे हम वर्णात्मक झिल्ली भी कहते हैं दोस्तों।
अगला हम देख लेते हैं, अगला हम देख लेते हैं इसे दोस्तों प्लाज्मा, प्लाज्मा झिल्ली भी कहा जाता है। इसको, इसको चयनात्मक झिल्ली भी कहते हैं, भी कहते हैं। दोस्तों इसको हम दोहरी झिल्ली भी कहा जाता है, दोहरी झिल्ली भी इसको कहा जाता है। अगला बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको अगला जो पॉइंट है वो है इसको अर्ध पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं। तो इसमें जो कोशिका झिल्ली है उसके ये उपनाम है, इस कोशिका झिल्ली को इतने उपनामों से जाना जाता है। तो पहला जो नाम है दोस्तों ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस इन पर आपको विशेष ध्यान देना है। कोशिका झिल्ली, इसको मेम्ब्रेन झिल्ली भी फर्स्ट। इसका जो सेकंड है इसको प्लाज्मा झिल्ली भी कहते हैं, इसको प्लाज्मा झिल्ली भी कहा जाता है। इसको चयनात्मक झिल्ली भी कहा कहते हैं, इसको दोहरी झिल्ली भी कहा जाता है और इसको अर्ध पारगम्य झिल्ली भी कहा, ठीक है। तो इसको मेम्ब्रेन झिल्ली इंग्लिश बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। वर्णात्मक झिल्ली भी है, प्लाज्मा झिल्ली है। ये जो पदार्थ होते हैं किसको कोशिका के अंदर जाना है और किसको कोशिका के बाहर आना है, इसका जो निर्धारण करती है वो कोशिका झिल्ली ही करती। ये दोहरी दिखाई देती है, जो कोशिका जो झिल्ली होती है दोस्तों वो ऐसी दिखाई देती है। जो कोशिका झिल्ली होती है दोस्तों वो ऐसी दिखाई देती है। इसमें दो परत होती है दोस्तों, इसमें दो परत होती है प्रोटीन और वसा की। इसमें दो परत होती है दोस्तों प्रोटीन और वसा की। इसमें दो परत होती है दोस्तों प्रोटीन और वसा की, इसलिए ये ऐसी दिखाई, ऐसी दिखाई आपको देगी। इसमें क्या है, जो मध्य वाली जो परत है, ये मध्य वाली जो परत है दोस्तों ये है प्रोटीन की। ये किसकी है? ये प्रोटीन की परत होती है। और दोस्तों जो प्रोटीन के आसपास जो परत है, ये वाली परत और ये वाली जो परत है वो होती है, दोनों परत होती वसा की। होती दोस्तों वसा। तो आपको क्लियर दिख रही है यहाँ पर एक झिल्ली ये है और एक झिल्ली ये है, इस कारण इसको दोहरी झिल्ली भी कहा जाता है। आगे हम इसके कार्य देख लेते हैं।
आगे देख लेते हैं। अब देखो, इस कोशिका झिल्ली का निर्माण, इस कोशिका झिल्ली का क्या है निर्माण, किससे मिलकर बनी होती है। तो ध्यान रखना, जंतु कोशिका की जो झिल्ली बनी होती है वो, वो प्रोटीन, प्रोटीन प्लस वसा की बनी होती है। प्रोटीन प्लस किसकी बनी होती है? वसा की बनी होती है। प्रोटीन प्लस वसा की बनी होती। क्या होता है इसमें? इस झिल्ली में, इस झिल्ली में तीन परत होती है साथियों। तीन क्या होती है? परत होती है। तीन परत, कितनी परत होती है? तीन परत होती है। इसमें दो परत, ये दो परत होती है वो होती है आपकी वसा की, और इसमें जो एक परत होती है, जो एक परत होती है साथियों, वो होती है प्रोटीन। वो किसकी होती है? वो होती है प्रोटीन। ये आपको ध्यान में रखना है। कोशिका झिल्ली में तीन परत होती है, इसमें से दो परत वसा की होती है और एक परत प्रोटीन की होती है, इसलिए इसको दोहरी झिल्ली कहा जाता है। इसका निर्माण प्रोटीन और वसा से हुआ है। अब इसके हम कार्य की बात कर लेते हैं, इसके हम कार्य की बात कर लेते हैं। कोशिका झिल्ली के कार्य, कोशिका, कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली के कार्य, कोशिका झिल्ली के क्या है साथियों? कार्य। कोशिका झिल्ली के कार्य। तो कोशिका झिल्ली क्या कार्य करती है? तो इसका जो फर्स्ट कार्य है उसकी हम बात कर लेते हैं। फर्स्ट कार्य है कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली क्या करती है? कोशिका, कोशिका, कोशिका का आकार, कोशिका का क्या है? आकार, कोशिका की क्या है? सतह, कोशिका का क्या है? क्षेत्रफल, इनका क्या करती है? इनका ये निर्धारण करती है। ये क्या करती है? निर्धारण करती है कि कोशिका का कितना आकार होना चाहिए, कोशिका की कितनी सतह होना चाहिए और कोशिका का कितना क्षेत्रफल होना चाहिए। अगला कार्य देखते हैं हम, अगला कार्य क्या करती है, अगला कार्य देखते हैं। तो कोशिका, कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली, कोशिका, कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर आदान प्रदान, कोशिका के अंदर आदान प्रदान पदार्थों पर पदार्थों पर क्या रखती है? तो ये नियंत्रण रखती है। क्या रखती है? तो ये नियंत्रण रखती है। कोशिका झिल्ली कोशिका के अंदर जो पदार्थ आते हैं और जाते हैं उन पर जो नियंत्रण रखती है वो कोशिका झिल्ली रखती है। इसी कारण कोशिका झिल्ली को क्या बोलते हैं? इसी कारण कोशिका को झिल्ली को अर्ध पारगम कहते हैं। तो जो जिसकी आवश्यकता होती है उसको ही जाने देती है और जिसकी आवश्यकता नहीं होती है उसको नहीं जाने। तो कोशिका झिल्ली कोशिका के अंदर आदान प्रदान पदार्थों पर नियंत्रण रखती है। तो ये बहुत दो इंपॉर्टेंट कार्य है कोशिका झिल्ली। आगे हम देखते हैं, आगे हम ले लेते हैं कोशिका द्रव। अगला जो है वो क्या है? तो हमने देखा था कोशिका द्रव। कोशिका क्या है? कोशिका द्रव। कोशिका क्या दोस्तों? अगला है कोशिका द्रव। कोशिका कोशिका, इसके बारे में हम बात करते हैं। कोशिका द्रव। तो हमने देखा कोशिका के अंदर एक तरल संरचना होती है, उसे हम कोशिका द्रव कहते हैं। और इसी कोशिका द्रव में कोशिका के अंग पाए जाते हैं। इसी कोशिका द्रव में कोशिका अंग पाए जाते हैं। देखते हैं हम, तो हम पहले डायग्राम देख लेते हैं। ऐसी एक कोशिका की संरचना रहती है, इसमें एक तरल पदार्थ भरा रहता है, इसमें एक तरल पदार्थ भरा रहता है, और इसी तरल पदार्थ को, इसी तरल पदार्थ को आप क्या बोलोगे? यही है कोशिका द्रव। ये क्या है? यही है कोशिका द्रव। इसे बोलेंगे ये क्या है साथियों? कोशिका। इस कोशिका द्रव को साइटोप्लाज्मा भी कहते हैं। इस कोशिका द्रव को साइटोप्लाज्मा भी कहते हैं। इंग्लिश में क्या बोला जाता है? इसको साइटोप्लाज्मा भी कहते हैं। देखते हैं इसके बारे में हम। तो पहला पॉइंट है ये तरल, ये क्या होता है? ये तरल होता है। ये रंगहीन, ये रंगहीन, ये गंधहीन, ये गंधहीन होता है। ये स्वादहीन, ये स्वादहीन होता है, स्वादहीन होता है। ये तरल रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन, पारदर्शी, इसके आर आर पार देखा जा सकता है, तभी हमको कोशिका का अंग दिखाई देते हैं। दूसरा दूसरा इसका जो पॉइंट है वो है दूसरा इसका पॉइंट है, इसमें इसमें कार्बनिक व अकार्बनिक, कार्बनिक व अकार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं, पदार्थ पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। इस कोशिका द्रव्य में कार्बनिक और अकार्बनिक दोनों ही पदार्थ पाए जाते हैं, जो कोशिका के अंगों के लिए महत्वपूर्ण है, जो कोशिका अंगों के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। तीसरा जो पॉइंट है, तीसरा जो पॉइंट है उसकी हम बात करते हैं। कोशिका, कोशिका द्रव्य में ही कोशिका, कोशिका के अंग, कोशिका के अंग पाए जाते हैं। कोशिका क्या पाए जाते हैं? अंग पाए जाते हैं। कोशिका द्रव्य में ही कोशिका के अंग पाए जाते हैं। क्यों पाए जाते हैं? कि कोशिका द्रव्य में सभी जो पदार्थ होते हैं, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, वसा है, ग्लूकोज, सब घुले रहते हैं। तो जिसकी जरूरत होती है उसका ही वे क्या कर लेते हैं, अवशोषण कर लेते हैं। ठीक है, तो कोशिका द्रव्य में कौन-कौन से अंग पाए जाते हैं साथियों, तो देखते हैं। पहला जो अंग है वो है आपका माइक्रोकॉन्ड्रिया। वो कौन सा है? तो वो है आपका माइक्रो। दूसरा जो अंग है वो है आपका सेंट्रोसोम। कौन सा है दोस्त? वो है आपका सेंट्रोसोम। अगला जो अंग है दोस्तों तो वो है आपका तीसरा, वो है लाइसोसोम। लाइसोसोम वो कौन सा है? वो है आपका लाइसोसोम। अगला जो अंग है आपका चौथा है तो वो है आपकी गोल्जी काया। गोल्जी काया। अगला जो आपका अंग है वो है आपका राइबोसोम। वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों आपका राइबोसोम। अगला जो अंग पाया जाता है, छठा जो अंग है वो है आपका अंतः प्रद्रव्य जालिका। अंतः प्रद्रव्य कौन सा है? जालिका है दोस्तों। अगला जो अंग है, जो अंग पाया जाता है वो है केंद्रक। वो क्या है? केंद्रक। आठवां जो अंग पाया जाता है वो आपकी क्या है? वो है आपकी केंद्रिका। वो आपका क्या है? केंद्रिका। अगला नवा जो अंग पाया जाता है वो आपकी, आपकी रसधानी। क्या है? रसधानी। आदि अंग कोशिका द्रव्य के अंदर पाए जाते हैं। इनको पोषक पदार्थों की आवश्यकता होती है और इन पोषक पदार्थों की ये पूर्ति जो करते हैं वो कोशिका द्रव्य से ही करते हैं। अगला देख लेते हैं।
एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल कर आता है, कोशिका में, कोशिका में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा जल पाया जाता है। कोशिका में सबसे ज्यादा जो पाया जाता है वो क्या पाया जाता है? जल पाया जाता है। क्या पाया जाता है? जल की मात्रा सबसे ज्यादा पाई जाती है। आगे हम देख लेते हैं अगला, और अगला अंग ले, ले लेते हम, और अगला जो अंग है वो है आपका लाइसोसोम। लाइसोसोम, लाइसो, अगला जो अंग है उसको ले लेते हैं, ये है तुम्हारा लाइसोसोम। कौन सा है? ये है तुम्हारा लाइसोसोम। लाइसोसोम ये क्या करता है? ये कोशिका की सफाई करता है। ये क्या करता है? ये कोशिका की सफाई करता है। जब कोशिका के अंदर गंदगी ज्यादा हो जाती है तो लाइसोसोम एंजाइमों का संश्लेषण करता है। लाइसोसोम क्या करता है? तो लाइसोसोम एंजाइमों की, एंजाइमों का संश्लेषण करता है, और संश्लेषण करने के बाद जो एंजाइम जो होते हैं वो कोशिका की सफाई करते हैं। यदि लाइसोसोम अधिक मात्रा में एंजाइमों को निकालता है तो वो कोशिका को नष्ट भी कर देते हैं, इसलिए लाइसोसोम को सुसाइड बैग भी कहा जाता है, कोशिका का सुसाइड बैग भी कहा जाता है। तो हम देख लेते हैं, इसकी हम पहले बात कर लेते हैं इसके उपनाम की। उपनाम की इसे हम क्या बोलेंगे? सेल, इसको हम सुसाइड बैग भी कहते हैं, बैग भी कहते हैं, कोशिका का सुसाइड बैग भी कहते हैं। इसको हम, इसको हम, इसको हम सफाई कर्मी भी कहते हैं। इसको हम क्या कहा जाते हैं? इसे हम सफाई कर्मी भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं हम? इसको सफाई कर्मी भी कहते हैं। इसका एक नाम और है, इसको हम लायन, इसको हम लायन काया भी कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम लायन काया भी कहते हैं। इसको हम लायन काया भी कहते हैं। इसको हम अगर चौथा पॉइंट अगर मैं लिखूं तो इसको हम एंजाइमों, एंजाइमों की फैक्ट्री की उपाधि भी दे सकते हैं।
उपाधि भी हम दे सकते हैं। इसको एंजाइमों की फैक्ट्री की उपाधि भी हम दे सकते हैं। ये कोशिका अंदर एंजाइमों का संश्लेषण करता है और एंजाइम क्या होते हैं, ये कोशिका की सफाई करते हैं। हम आगे चलते हैं, आगे देखते हैं इसके कार्य। कार्य में हम देखते हैं लाइसोसोम एंजाइमों का, एंजाइमों का संश्लेषण, संश्लेषण करता है। जब, जब कोशिका, कोशिका के, कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर अपशिष्ट, अपशिष्ट पदार्थ बढ़ जाते हैं तो, तो लाइसोसोम, लाइसोसोम में विस्फोटक, विस्फोटक होने पर एंजाइम निकलते हैं। क्या निकलते हैं? एंजाइम निकलते हैं, एंजाइम निकलते हैं, एंजाइम निकलते हैं और, और कोशिका, और कोशिका की, और कोशिका की सफाई करते हैं। तो हम देखते हैं लाइसोसोम जो होता है वो एंजाइमों का संश्लेषण करता है। जब कोशिका के अंदर अपशिष्ट पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है तो लाइसोसोम, लाइसोसोम में क्या होता है, विस्फोटक होता है, इसलिए लाइसोसोम को कोशिका का परमाणु बम भी कहते हैं। तो लाइसोसोम का एक नाम और निकल कर आता है, तो लाइसोसोम को कोशिका का, लाइसोसोम को कोशिका का क्या बोला जाता है, परमाणु बम भी कहते हैं। क्या बोला जाता है? परमाणु बम भी कहा जाता है। कोशिका का परमाणु बम भी कहते हैं। तो जो एंजाइम अपशिष्ट पदार्थ जो होते हैं उनकी सफाई कर देते हैं, उनको विघटित कर देते हैं, सरल पदार्थों में उनको तोड़ देते हैं। लेकिन जब ज़्यादा विस्फोटक हो जाता है तो सफाई का काम कम रहता है, तो वो क्या करेंगे, वो तोड़ने का काम करते हैं, तो वो अपनी ही कोशिका को नष्ट कर देते हैं। इसलिए लाइसोसोम को सुसाइड बैग भी कहा जाता है। चलते हैं आगे, हम देखते हैं, अगला हम लेते हैं, अगला जो अंग है वो है सेंट्रोसोम। कौन सा है? वो है सेंट्रोसोम। वो कौन सा है? वो है दोस्तों सेंट्रोसोम।
सेंट्रोसोम। इसके हम उपनाम की बात कर लेते हैं। इन उपनामों में ही क्या है, इनके कार्य पे रहते हैं। इनके हम उपनाम की बात कर लेते हैं। क्या है, इसको तारक काया भी कहते हैं। तो क्या कहा जाता है इसको? तारक काया भी, इसको तारक काया भी कहा जाता है। इसकी जो संरचना होती है वो स्टार जैसी होती है। ये इसका नाम क्या है? इसका तारक काया है। इसका जो सेकंड नाम है वो लेते हैं हम, इसका सेकंड नाम है इसे कोशिका, कोशिका का विभाजन केंद्र भी कहते हैं। इसे कोशिका का विभाजन केंद्र भी कहा जाता है। अगला इसका जो नाम है इसको समसूत्री, समसूत्री कोशिका का ध्रुव भी कहते हैं, भी कहा जाता है। तो ये क्या है, जब कोशिका का विभाजन कब होना है और कैसे होना है उसका जो संकेत करता है वो आपका सेंट्रोसोम ही करता है, इसलिए इसे कोशिका का विभाजन केंद्र भी कहा जाता है। आज की क्लास यहाँ पर ही मैं समाप्त करता हूँ आपके अपने channel DJ sir coaching classes. ठीक है, जो लड़के जो मेरे साथी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों बैच यहाँ पर स्टार्ट हो गए हैं, आप आके ज्वाइन कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।